Hello friends, welcome back to my channel Lata Ki library. आज मैं आपके साथ बहुत ही खूबसूरत पैटर्न शेयर करने जा रही हूँ। इस पैटर्न को आप ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। Ladies sweater, cardigan, koti, jacket, girls sweater, बच्चों के ऑल प्रोजेक्ट, कैप, ब्लैंकेट आदि में बन के बहुत ही खूबसूरत हमारा ये पैटर्न आ जाता है और फ्रंट साइड से हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होता है। इस पैटर्न को बनाने के लिए हमने थ्री के मल्टीपल में फंदे डालने हैं, प्लस हमने वन फंदा एक्स्ट्रा डालना है। दस नंबर की सिलाई में हमने इस पैटर्न को बना लेना है। फ्रंट साइड से हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होता है। अब हम अपना पैटर्न बनाना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, बॉर्डर कंप्लीट होने के बाद फ्रंट साइड से देखिए पैटर्न की फर्स्ट रो। फर्स्ट रो में देखिए पहला फंदा उतार लेंगे। ये पहला फंदा उतार लेना है। धागा अपनी साइड करेंगे, दो फंदे उल्टे बुनेंगे, एक दो, दो फंदे हमने उल्टे बुनने हैं। फिर धागा पीछे करेंगे, एक फंदे में हमारा पैटर्न आएगा। तो देखिए इस फंदे को आगे करेंगे। अब देखिए ऐसे स्पेस में आएंगे, फर्स्ट होल छोड़ेंगे और सेकंड होल में सिलाई डालेंगे, एक मीडियम लूज फंदा बनाएंगे इस तरीके से। अब नेक्स्ट फंदे को हम सीधा बुन लेंगे। अब नेक्स्ट हमने यही प्रोसेस रिपीट करना है। धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे, एक दो, धागा पीछे। अब नेक्स्ट फंदे में हमारा पैटर्न आएगा। इस फंदे को आगे करेंगे और ऐसे स्पेस में, ये देखिए जो खाली जगह है यहाँ पे आएंगे और फर्स्ट होल छोड़ेंगे और सेकंड होल में, सेकंड होल में हमने सिलाई डालनी है, एक मीडियम लूज फंदा बना लेना है इस तरीके से। फिर नेक्स्ट फंदा सीधा आ जाएगा। अब नेक्स्ट हम सेम प्रोसेस रिपीट करेंगे, दो फंदे उल्टे, एक दो, फिर धागा पीछे। अब देखिए नेक्स्ट फंदा आगे करेंगे, ऐसे स्पेस में आएंगे, फर्स्ट होल छोड़ेंगे और सेकंड होल में हम सिलाई डालेंगे, एक फंदा बनाएंगे मीडियम लूज। अब नेक्स्ट फंदा हम सीधा बुन लेंगे, धागा अपनी साइड, फिर दो फंदे उल्टे, फिर नेक्स्ट फंदे में हमारा पैटर्न आएगा। फर्स्ट होल छोड़ेंगे, सेकंड होल में हम सिलाई डालेंगे, एक मीडियम लूज फंदा बनाएंगे, नेक्स्ट फंदा सीधा, लास्ट में हमारे दो फंदे उल्टे और एक फंदा सीधा आ जाएगा। तो देखिए ये फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की फर्स्ट रो कंप्लीट हो गई। रॉन्ग साइड से देखिए सेकंड रो। अब सेकंड रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे, पहला फंदा उतार लेना है, धागा पीछे करेंगे। नेक्स्ट हमने तीन फंदे सीधे बुनने, एक दो तीन, तीन फंदे सीधे, धागा अपनी साइड करेंगे। अब देखिए जो एक्स्ट्रा फंदा है और नेक्स्ट फंदा, इन दोनों को एक साथ बुनेंगे, दो का एक करेंगे, ये दो का एक कर लेना है। फिर धागा पीछे, अब नेक्स्ट दो फंदे सीधे, एक दो, दो फंदे सीधे, धागा अपनी साइड। अब देखिए जो एक्स्ट्रा फंदा है और नेक्स्ट फंदा, इन दोनों को एक साथ बुनेंगे, दो का एक करेंगे, धागा पीछे, दो फंदे सीधे, धागा अपनी साइड। नेक्स्ट हम दो का एक करेंगे, फिर धागा पीछे कर लेंगे, दो फंदे सीधे बुनेंगे, धागा अपनी साइड। नेक्स्ट हम दो फंदे एक साथ बुनेंगे, दो का एक करेंगे, लास्ट का फंदा सीधा और लास्ट का एक्स्ट्रा फंदा उल्टा। तो देखिए रॉन्ग साइड से हमारी पैटर्न की सेकंड रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से पैटर्न की थर्ड रो। अब थर्ड रो में भी हमारा पैटर्न रिपीट एंड शिफ्ट होगा। तो देखिए पहला फंदा उतार लेंगे, धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, फिर धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे, दो फंदे उल्टे बुन लेने हैं, फिर धागा पीछे। अब देखिए नेक्स्ट देखिए हमारा पैटर्न वाला फंदा आ जाता है, इसमें हमारा पैटर्न आएगा। इस फंदे को आगे करेंगे, फर्स्ट होल छोड़ेंगे और सेकंड होल में, सेकंड होल में हम सिलाई डालेंगे, एक मीडियम लूज फंदा बना लेंगे, फिर नेक्स्ट फंदा सीधा आ जाएगा, दो फंदे उल्टे। अब नेक्स्ट फंदे में हमारा पैटर्न आएगा, फर्स्ट होल छोड़ेंगे, सेकंड होल में सिलाई डालेंगे, एक मीडियम लूज फंदा बनाएंगे, फिर एक फंदा सीधा। नेक्स्ट हमारे दो फंदे उल्टे, धागा पीछे। देखिए नेक्स्ट फंदे को आगे करेंगे, ऐसे स्पेस में आएंगे, फर्स्ट होल छोड़ेंगे, सेकंड होल में हम सिलाई डालेंगे, एक फंदा मीडियम लूज बनाएंगे, फिर नेक्स्ट फंदा सीधा आ जाएगा, धागा अपनी साइड करेंगे। नेक्स्ट हमने तीन फंदे उल्टे बुनने, एक दो तीन, तीन फंदे उल्टे, धागा पीछे, लास्ट का फंदा सीधा आ जाएगा। तो देखिए फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की थर्ड रो कंप्लीट हो गई। रॉन्ग साइड से देखिए फोर्थ रो, पहला फंदा उतार लेंगे, धागा पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा, धागा अपनी साइड करेंगे, एक फंदा उल्टा आ जाएगा, एक फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे करेंगे, दो फंदे सीधे, दो फंदे सीधे बुनेंगे, धागा अपनी साइड। अब नेक्स्ट देखिए एक्स्ट्रा फंदा और नेक्स्ट फंदा एक साथ बुनेंगे, दो का एक करेंगे, फिर धागा पीछे, दो फंदे सीधे, फिर नेक्स्ट देखिए एक एक्स्ट्रा फंदा और नेक्स्ट फंदा दोनों को एक साथ बुनेंगे। धागा पीछे, दो फंदे सीधे। नेक्स्ट देखिए एक्स्ट्रा फंदा और बुना हुआ फंदा दोनों को एक साथ बुनेंगे, दो का एक। फिर नेक्स्ट दो फंदे सीधे, फिर नेक्स्ट फंदा भी हमारा सीधा आ जाएगा और लास्ट का फंदा उल्टा आ जाएगा। तो देखिए रॉन्ग साइड से हमारी पैटर्न की फोर्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से फिफ्थ रो, फिफ्थ रो में भी हमारा पैटर्न रिपीट एंड शिफ्ट होगा। तो देखिए पहला फंदा उतार लेंगे, पहला फंदा उतारना है, धागा देखिए अपनी साइड करेंगे, एक दो तीन, तीन फंदे उल्टे आ जाएंगे। फिर धागा पीछे कर लेंगे। अब नेक्स्ट फंदे में हमारा पैटर्न आएगा। इस फंदे को आगे करेंगे, फर्स्ट होल छोड़ेंगे, सेकंड होल में हम सिलाई डालेंगे, ये देखिए, और नेक्स्ट फंदा सीधा बुनेंगे। फिर धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, नेक्स्ट फंदे में पैटर्न आएगा। इस फंदे को आगे करेंगे, फर्स्ट होल छोड़ेंगे, सेकंड होल में सिलाई डालेंगे, एक फंदा बनाएंगे, फिर नेक्स्ट फंदा सीधा, धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे आ जाएंगे। फिर नेक्स्ट फंदे में पैटर्न आएगा, धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे। फिर देखिए नेक्स्ट फंदे में हमारा पैटर्न आएगा। इस फंदे को आगे करेंगे, देखिए फर्स्ट होल छोड़ेंगे, सेकंड होल में हम सिलाई डालेंगे और एक फंदा बनाएंगे, फिर नेक्स्ट फंदा सीधा, फिर नेक्स्ट देखिए एक फंदा उल्टा और एक फंदा सीधा आ जाएगा। ये देखिए फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की फिफ्थ रो कंप्लीट हो गई। अब हमने अपने पैटर्न को ऐसे ही रिपीट एंड शिफ्ट करते जाना है। हमारा ये पैटर्न लेफ्ट से राइट की तरफ शिफ्ट होता जाएगा और बन के देखिए हमारा पैटर्न कुछ इस तरह से आ जाएगा। ये देखिए बहुत ही सुंदर, बहुत ही आसान पैटर्न है। आप इसे ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको हमारा video पसंद आया हो तो कृपया लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और आप हमारे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.